समाज का वो शिल्पकार जिसने बॉलीवुड के नाम और शोहरत के साथ या दिल्ली के एसी वाले कमरे में बैठकर समाज को, दुनिया को ज्ञान देने की बजाय दबे कुचले लोगों की आवाज बनना पसंद किया। उसने जीते जी मर जाने वाले लोगों को जगाने का काम किया। यही तो था जिसने उन्हें ऐश की जिंदगी छोड़कर नुक्कड़ों पर खड़े होकर समाज को नाटकों से आईना दिखाने के लिए प्रेरित किया। हालांकि यही नाटक उनकी मौत का कारण बना, लेकिन उनकी मौत उनके इस अभियान को रोक ना सकी। आज भी उनके नाम की मशाल लिए लोग मजदूर बस्तियों में नाटक करते दिखाई दे जाते हैं। कौन था वो? कौन था वो जिसे समाज के ठेकेदारों ने मौत के घाट उतार दिया? कौन था? कौन था वो जिसने इस क्रूर समाज के शोषण चक्र को अपने लेखन और नाटक के माध्यम से तोड़ने की कोशिश की और शहीद हो गए? वो और कोई नहीं बल्कि वो थे सफदर। हाँ, safdar hashmi. safdar hashmi साहित्यिक दुनिया के ध्रुव तारा तो थे ही, लेकिन साथ ही वो मजदूर वर्ग के बीच बहुत प्रिय थे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है महावीर और आप देख रहे हैं bollywoodcalendar.com। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। 12 अप्रैल 1954 को सफदर का जन्म दिल्ली में हनीफ और कमर आजाद हाशमी के घर पर हुआ था। उनका शुरुआती जीवन अलीगढ़ और दिल्ली में गुजरा, जहां एक प्रगतिशील मार्क्सवादी परिवार में उनका लालन पालन हुआ। उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा दिल्ली में पूरी की। दिल्ली के सेंट स्टीफन कॉलेज से अंग्रेजी में ग्रेजुएशन करने के बाद उन्होंने दिल्ली यूनिवर्सिटी से अंग्रेजी में एमए किया। यही वह समय था जब वे स्टूडेंट फेडरेशन ऑफ इंडिया की सांस्कृतिक यूनिट से जुड़ गए। हाशमी जन नाट्य मंच यानी janam के संस्थापक सदस्य थे।
पेड़ तोड़ के आई है मुफलिसी, शहरों में भूख छोड़ के आई है मुफलिसी, अफसर के हाथ जोड़ के आई है मुफलिसी, चूल्हे को तोड़ फोड़ के आई है मुफलिसी।
यह संगठन 1973 में ipta से अलग होकर बना।
बोलो किस ओर हो तुम, किस ओर हो तुम, बोलो किस ओर हो तुम, किस ओर हो तुम, बोलो किस ओर हो तुम, किस ओर हो तुम,
C2 से जैसे मजदूर संगठनों के साथ janam का अभिन्न जुड़ाव रहा। इसके अलावा जनवादी छात्रों, महिलाओं, युवाओं, किसानों इत्यादि के आंदोलनों में भी इसने अपनी सक्रिय भूमिका निभाई। 1975 में आपातकाल के लागू होने तक सफदर janam के साथ nukkad natak करते रहे और उसके बाद आपातकाल के दौरान वो गढ़वाल, कश्मीर और दिल्ली के विश्वविद्यालय में अंग्रेजी साहित्य के विख्यात पदों पर रहे।
ऊंची बिल्डिंगों के, शानदार घरों के की महंगी रिहाइशों की चमक से दूर,
एक्सप्रेस हाईवे, एसी मॉल की रोशनी और ठंडी हवा से दूर।
सफदर भारतीय थिएटर जगत का वो तारा थे जिन्हें महज 34 साल की उम्र में एक नाटक के दौरान मार दिया गया। ये बात है साल 1989 की, जब मेरी उम्र लगभग 1 वर्ष होगी। जन नाट्य मंच CPIM के उम्मीदवार रमानंद झा के लिए nukkad natak कर रहा था। नाटक का नाम था हल्ला बोल। गाजियाबाद के झंडापुर में नाटक का मंचन हो रहा था। सभी लोग बहुत जोश के साथ नाटक कर रहे थे और देखने वाले देख रहे थे। और वहीं पर आए कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार मुकेश शर्मा, जिस पार्टी के मुखिया आजकल राहुल गांधी हैं। मुकेश शर्मा ने सफदर से नाटक रोककर रास्ता देने के लिए कहा, लेकिन सफदर ने कहा कि आप थोड़ी देर रुक जाएं या फिर यहां से दूसरा रास्ता ले लें। लेकिन यह बात मुकेश को हजम कहां होने वाली थी। वो वहां से वापस चले गए। 5 मिनट बाद वापस आए। उन्होंने नाटक करने वालों पर धारदार हथियारों से हमला कर दिया। सफदर को नजदीकी अस्पताल ले जाया गया, जहां अगले दिन उनकी मौत हो गई। ये बेहद दुखद था। आपातकाल के बाद सफदर वापस राजनीतिक तौर पर सक्रिय हो गए और 1978 तक janam भारत में nukkad natak के एक महत्वपूर्ण संगठन के रूप में उभर कर आया। एक नए नाटक मशीन को 2 लाख मजदूरों की विशाल सभा के सामने आयोजित किया गया। सफदर राज्य की तानाशाही के खिलाफ भारतीय वामपंथी आंदोलन के लिए एक सांस्कृतिक प्रतिरोध का प्रतीक बनकर उभरे। सफदर की मौत के बाद भी janam ने दिल्ली में अपना कार्य जारी रखा। फरवरी 1989 में भीष्म साहनी और अन्य बुद्धिजीवियों ने मिलकर safdar hashmi मेमोरियल ट्रस्ट sahmat का निर्माण किया। सफदर का संगठन जन नाट्य मंच 1989 की उस घटना के बाद से हर बरस 1 जनवरी को झंडापुर के उसी शहादत स्थल पर एक सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन करता है। इस कार्यक्रम में शामिल होती है आसपास के औद्योगिक क्षेत्र के सैकड़ों मजदूर की विशाल भीड़।
तो ये थी कहानी एक ऐसे कलाकार, एक ऐसे एक्टर की जो समाज के मजदूर वर्ग के लिए एक मिसाल बने। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।